Hello friends, science one liner question की सीरीज़ में आज हमारी ये तीसरी क्लास है जो कि है पादप आकारिकी। क्लास वन और क्लास टू यदि आपने नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई, उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, welcome to dishaclassesonline। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती हैं, तो अपस्थानिक जड़ें कहलाती हैं, ठीक है। और मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती हैं तो वो क्या कहलाती हैं? मूसला जड़ें। अगला क्वेश्चन है, श्वसन मूल मिलती हैं जूसिया में, डहेलिया की जड़ें होती हैं कंदिल तथा पुलकित। उपरोही मूल मिलती हैं तो आर्केड में। न्यूमेटोफोर्स यानी श्वसन मूल प्रायः मिलती हैं तो मैंग्रोव पादपों में श्वसन मूल मिलती हैं। अगले क्वेश्चन पर चलें तो आर्किड्स में विलोमन जड़ें होती हैं नमी अवशोषित करने के लिए। निम्न में से कौन सा एक जड़ नहीं है? तो आलू कोई जड़ नहीं है, वो एक तना है, ठीक है। अब स्तंभ मूल पाई जाती हैं गन्ने में, स्तंभ मूल होती हैं, अपस्थानिक जड़ें होती हैं, स्तंभ मूल जड़ें विकसित होती हैं मूलांकुर से। अगला क्वेश्चन है, गाजर हैं एक जड़ है, जड़ के किस भाग में सर्वाधिक वृद्धि होती है? मूल शीर्ष के ठीक पीछे। बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती हैं स्तंभ मूल। श्वसन मूल पाई जाती हैं राइजोफोरा में, उदाहरण के लिए मैंग्रोव वन। पान की लता में बनने वाली जड़ कौन सी होती है? आरोही जड़। आलू का खाने योग्य भाग होता है तना। पर्ण का स्तंभ एक रूपांतरण है तने का। नागफनी के प्रकाश संश्लेषण कार्य होता है पर्ण का स्तंभ द्वारा। नागफनी में प्रकाश संश्लेषण कार्य होता है तो पर्ण का स्तंभ द्वारा। गाजर, मूली, शलजम तथा मैंग्रोव पौधे की जड़ों के नाम बताइए। तो वो है शंकुरूपी, तर्करूपी और कुंभीरूपी तथा श्वसन मूल। वनस्पति विज्ञान की दृष्टि से आलू एक है तना है। पत्ता गोभी यानी बंद गोभी खाद्य पदार्थ का संग्रह करता है पत्तियों में। अगला क्वेश्चन है, आलू प्याज भूमिगत रूपांतरण तना है जिसे कहा जाता है कंद कहा जाता है ना, बल्क बल्ब सॉरी बल्ब का, प्याज का बल्ब, अरबी का घनकंद, शकरकंद का कंद, आलू का कंद में से कौन बन तने का रूपांतरण नहीं है, है ना, तो शकरकंद का कंद। शलजम, अदरक, गाजर, शकरकंद में से कौन बना है?
कौन तना है? सॉरी, तो अदरक तना है, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है। वानस्पतिक नाम क्या हो जाएगा इसका? जं, जंजीबर ऑफिसिनेल। प्याज के खाद्य भाग हैं तना। तने का रूपांतरण आलू, अदरक, हल्दी, जमीकिंद, अरबी के तने, ये सारे तने का रूपांतरण है। किसकी पत्ती में पर्णदल प्रायः न्यूनीकृत होता है? शुष्कोद्भिद। कैक्टस में शूल किसका रूपांतरण है? पत्ते का। पुष्पों का अध्ययन कहलाता है एथोलॉजी। वे पौधे जिसमें कभी पुष्प नहीं बनते हैं कहलाते हैं क्रिप्टोगैम्स। पूर्ण पुष्प पाया जाता है। सभी चारों भाग पूर्ण पुष्प में पाए जाते हैं, कैल्विस, कोरोला, पुमंग और जायंग। पुष्पों के जनन चक्र हैं पुमंग एवं जायांग। कौन उभयलिंगी फूलों के बारे में सही है? उसमें पुंकेसर और अंड्य दोनों होते हैं। कुरिंजी पुष्पा पुष्प के बारह वर्षों में एक बार खिलने का कारण है फ्लोरिजन स्त्राव। संसार का सबसे छोटा पुष्प है बुल्फिया। फूलगोभी में पौधे का उपयोग भाग कौन सा है? ताज़ा पुष्प समूह। कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? रेफ्लेशिया। ये हमारा एक और चैनल है जहाँ पर आपको क्लास वन और क्लास टू मिल जाएंगी, ठीक है। Study Platform, इसे भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा आप, इसे ज़रूर विजिट करें, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलें तो जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग है पुष्प, क्योंकि पुष्प से ही बीज बनता है। परागकोश से वर्तिकाग्र तक पराग का स्थानांतरण कहलाता है परागण। एनिमोफिली परागण द्वारा होता है, वायु द्वारा, जैसे मक्का, घास आदि में। चमगादड़ द्वारा परागण कहलाता है चिरेफोफिली। जूफिली परागण होता है जंतुओं द्वारा। एर्निथोलॉजी परागण होता है पक्षियों द्वारा, जैसे गेंदा और बेला में। जल द्वारा परागण कहलाता है हाइड्रोफिली। जो परागण बंद पुष्पों में होता है कहलाता है क्लेस्टोगैमी। पर परागण लाभदायक होता है क्योंकि इसके कारण होती है अच्छे संतान। वर्तिकाग्र सदैव खुरदुरा एवं चिपचिपा होता है, वर्तिकाग्र है ना। कीट परागित पुष्पों में वर्तिकाग्र सदैव खुरदुरा और चिपचिपा होता है। घोंघे द्वारा परागण कहलाता है मेलेकोफिली। अगला प्रश्न है, सुगंधित पुष्पों में परागण किसके द्वारा होता है? कीटों द्वारा होता है। उदाहरण के लिए गुलाब, सूरजमुखी, चाइना रोज, इन सभी में परागण है अपूर्ण विकसित नर युग्मोद्भिद। कीटों द्वारा परागित फूलों के परागण होते हैं रुक्ष और चिपचिपे।
निषेचन क्रिया है एक नर युग्मक का अंडाणु से संयोजन। निषेचन के पश्चात बीजों के बीज आवरण विकसित होते हैं अध्यावरणों से। अगला क्वेश्चन है, द्विनिषेचन होता है आवर्त बीजियों द्वारा। अनिषेक जनन होता है बिना निषेचन के अंडाणु का परिवर्धन। बिना निषेचन के एक अंडाशय के फल में विकसित होने को कहते हैं पार्थो को पार्थनोक्राफी पार्थनोकार्पी सॉरी है ना। कौन सा फल अनिषेक फली है? केला बीज रहित है, अनिषेक फलनीय है, ठीक है, ये वाला फल। गुदेदार थैलेमस किस में खाने योग्य होता है? सेब में। इसका साइंटिफिक नाम है मेलस डोमेस्टिका। खाने योग्य भाग पूछा जाता है तो वो है पुष्पासन सेब का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस खेती पौध का प्रतिरोपण करके की जाती है? तो प्याज की खेती या अन्य की बात करें तो बैंगन, मिर्च, प्याज, पत्ता गोभी, फूल गोभी, गांठ गोभी, इन सब का जो है पौधे का प्रतिरोपण करके इसकी खेती की जाती है। एक सत्य फल परिवर्तित होता है अंडाशय में। आम, मक्का, अंगूर इसके उदाहरण है। आभासी फल का उदाहरण है सेब। नारियल तथा आम के फल होते हैं ड्रूप या स्टील। पके हुए आम खाने योग्य आकारिकी भाग होता है मध्य फल भित्ति। नारियल का खाने योग्य भाग है भ्रूणपोष। लीची फल का खाने योग्य भाग होता है नट। बीज रहित फल प्राप्त किया जा सकता है हार्मोन्स के व्यवहार द्वारा। अनानास किस प्रकार का फल है? साइकोनस। कौन सा युग में सुमेलित है? तो केला बेरी। किस पौधे का फल भूमि के नीचे पाया जाता है? तो मूंगफली का फल। नाशपाती का कौन सा भाग खाया जा जाता है? तो गुदेदार पुष्पासन। किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता? तो वो है साइकस। बीज विकसित होते हैं बीजांड से। भ्रूण किसमें मिलता है? बीज में। आर्किड के बीज होते हैं हल्के तथा शुष्क। सामान्यतः अंकुरण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है? प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। सजीव प्रजनक अंकुरण किसमें पाया जाता है? राइजोफोरा में। अधोभूमिक अंकुरण पाया जाता है मक्का में। भूम्पोरिक का अंकुरण पाया जाता है अरंडी में। पौधों में पितृस्थ अंकुरण का अभिप्राय है जनक वृक्ष पर लगे हुए फल के भीतर बीजों का अंकुरण।
घटपर्णी के भागों में कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? तो वो पत्ता होता है जो घट में रूपांतरित होता है। कौन कीटाहारी पादप है? घटपर्णी। बीजों को किस स्थिति में संरक्षित किया जा सकता है? ठंड तथा शुष्क स्थिति में। विश्व में सबसे लंबा पौधा कौन सा है? यूकेलिप्टस। अमरबेल तना परजीवी हैं, चंदन जड़ परजीवी, आर्किड अधिपादप, घटपर्णी जलोदभिद। कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है पूछा गया है, तो घटपर्णी जलोदभिद नहीं है, बाकी सब सही है। अगला प्रश्न है, किस पादप में तना संचयन तथा चीरकालीनता के कार्य करता है? तो वो है हल्दी। संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा है बांस। तो ये थी सीरीज आज की, ठीक है, सारे क्वेश्चन हो गए। आप dishaclassesonline चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। इस वीडियो की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी हमारे स्टडी प्लेटफॉर्म्स पर। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।